Hello everyone, greetings from Doctor Rashmi's homoeopathy. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे बैच फ्लावर रेमेडीज के बारे में। आप सब लोगों ने बहुत लंबे समय से इस वीडियो के लिए रिक्वेस्ट किया था और आज मैं ये वीडियो बना रही हूँ। आज की ये वीडियो देखने के बाद आपको बैच फ्लावर रेमेडी के बारे में पूरी जानकारी मिल पाएगी कि बैच फ्लावर रेमेडी क्या होती है, कैसे बनती है, उनके लक्षण क्या होते हैं, किन लक्षणों के आधार पर आप इसको ले सकते हैं और किस तरह से इसको लिया जाता है। तो जो बैच फ्लावर रेमेडीज होती हैं ये अड़तीस ग्रुप ऑफ रेमेडीज होती हैं जिसको डॉक्टर एडवर्ड बैच ने उन्नीस सौ बीस से लेकर उन्नीस सौ तीस तक बनाया था। उनका मानना था कि हमारे शरीर में जितने भी इमोशंस होते हैं वो निगेटिव और पॉजिटिव होते हैं और अगर पॉजिटिव इमोशंस कम हो जाए, नेगेटिव इमोशंस बहुत लंबे समय तक हमारे शरीर में बने रहें तो बहुत तरह के साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हो सकते हैं, जैसे कि एंग्जाइटी, डिप्रेशन, मूड शिफ्ट होते हैं, बाइपोलर्स होते हैं, ए डी एच डी, ऑटिज्म, बहुत तरह की जो कंडीशंस हो सकती हैं सिर्फ और सिर्फ निगेटिव इमोशंस के कारण होती हैं। उन्होंने बहुत ज़्यादा रिसर्च किया और जो वाइल्ड फ्लावर्स होते हैं उनके थ्रू बहुत सारी मेडिसिन बनाई। ये टोटली जो उन्होंने इनकम्पास किया वो अड़तीस रेमेडीज़ थी। ये जो अड़तीस रेमेडीज़ हैं ये उन्होंने बनाने के लिए कुछ फूल को चुना, जो सॉफ्ट फूल थे, जो हर्ब वाले फूल थे, उसको उन्होंने पानी में डाल करके धूप में बहुत समय तक रखा। जब धूप के कारण उनकी पत्तियों का अर्क उस पानी में आ गया तो उसमें ब्रांडी डाल करके उन्होंने इस दवा को बनाया। कुछ फूल जो श्रब के फॉर्म में थे, जिनमें वुडी जो उसके प्लांट्स थे, उनको उन्होंने बॉईल करके बनाया। जब बॉईल करने के बाद पत्तियों का अर्क उस पानी में आ गया, अगेन उसमें ब्रांडी डाल करके ये मेडिसिन को बनाया गया। तो टोटल अड़तीस मेडिसिन उन्होंने बनाई और उसको सेवन कैटेगरीज में डिवाइड किया। जो पहली कैटेगरी है वो है फियर की, जिसमें जितनी तीन चार मेडिसिन हैं जिसको उन्होंने फियर की कैटेगरी में लिया कि अगर पेशेंट को फियर लगता है तो इन कैटेगरी में जो सिम्टम्स उसके साथ मैच करते हैं वो हम दे सकते हैं। जो दूसरी कैटेगरी उन्होंने लिया वो था अनसर्टेनिटी का, अगर पर्सन को पता नहीं है कुछ क्या है लाइफ में, क्या करना है, बहुत कंफ्यूजन है, तो उन्होंने दूसरी कैटेगरी लिया अनसर्टेनिटी का। जो तीसरी कैटेगरी उन्होंने चुना वो है लोनलीनेस का, यानी अकेलापन अगर पर्सन बहुत महसूस करता है तब उसके लिए लिया तीसरी कैटेगरी। जो चौथी कैटेगरी थी वो ओवर सेंसिटिवनेस की थी, यानी कि अगर पर्सन बहुत ज़्यादा ओवर सेंसिटिव है, बहुत ज़्यादा अफेक्ट हो जाता है किसी भी चीज़ का उसको, तब उन्होंने चौथी कैटेगरी लिया। जो पांचवी कैटेगरी लिया उन्होंने वो है डिस्पोडेंसी का, यानी कि अगर आपको लाइफ में कोई होप नहीं बचा है तब इस कैटेगरी की मेडिसिन आपको दी जा सकती हैं। और सबसे लास्ट जो कैटेगरी उन्होंने लिया कि उसमें over sensitive to the welfare of others, मतलब दूसरों के लिए वो ज़रूरत से ज़्यादा परेशान अगर है तो ये सातवीं कैटेगरी रही। तो ये सातों कैटेगरी की जो दवाइयाँ हैं उन्होंने चार चार पाँच पाँच दवाइयाँ उन्होंने डिवाइड किया और जब पर्सन को कोई अपनी कहानी बताता है, अपना अपना सिम्टम बताता है, तो उसके हिसाब से वो उस कैटेगरी की दवाई उसको दी जाती है।
इन्हीं सारी दवाइयों में से जो सबसे ज़्यादा मैं यूज़ करती हूँ वो है स्टार स्टार ऑफ बेथलेहम और रेस्क्यू रेमेडी। जो रेस्क्यू रेमेडी है it is again a combination of five such remedies. जितनी भी मैंने अड़तीस रेमेडीज़ के बारे में यहाँ पे बताया, ये अड़तीस रेमेडीज सेवन ग्रुप में डिवाइडेड हैं। इन्हीं अड़तीस रेमेडीज़ में से फाइव रेमेडीज़ को निकाल करके रेस्क्यू रेमेडी बनाई गई। रेस्क्यू रेमेडी में स्टार ऑफ बेथलेहम है, क्लीमेटिस है, रॉक रोज है, तो ये सारी चीज़ों मिला करके रेस्क्यू रेमेडी बनाई गई। और रेस्क्यू रेमेडी का बहुत अच्छा प्रयोग रहता है, स्पेशली ये डिप्रेशन, एंजाइटी, पैनिक अटैक या जितनी भी तरह की ओसीडीज़ हैं उसमें भी इवन काम आती है। बच्चों के जो साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है रेस्क्यू रेमेडी। इसके लिए रेस्क्यू रेमेडी के ऊपर मैंने सेपरेट वीडियो भी बनाई है, वो भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैं कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको बैच फ्लावर रेमेडीज़ के बारे में दे रही हूँ। तो बैच फ्लावर रेमेडीज़ इस तरह से बन गई, अड़तीस कैटेगरीज में डिवाइड हो गई और डिवाइड होने के बाद सिलेक्ट किया जाएगा आप किस तरह का निगेटिव इमोशन दिखा रहे हैं। अगर आप निगेटिव इमोशन आपके अंदर डर का है, वहम का है, हमेशा डर बना रहता है, तब आपको पहली कैटेगरी में से जो दवा आपको सूट करती है वो आपको दी जा सकती है। जो बैच फ्लावर रेमेडीज होती हैं काफ़ी क्लोज होती है होम्योपैथी के, क्योंकि होम्योपैथी भी बहुत ज़्यादा निर्भर करती है आपके इमोशन के ऊपर। इसीलिए डॉक्टर केंट ने बोला है कि जब आप किसी पेशेंट का केस ले रहे होते हैं तो उसके मानसिक symptom, mental symptoms are more important than the physical one. तो अगर आप किसी पर्सन से अगर बात करते हैं और सिर्फ फिजिकल सिम्टम्स हमने पूछ लिया कि हाँ कहाँ दर्द है, कैसा दर्द है, तो उसमें उसको परमानेंट रिलीफ नहीं मिलेगा unless and until you go and ask about the mental symptoms. इसीलिए जो मेंटल सिम्टम्स होते हैं वो बोले जाते हैं कि वो किसी भी प्रॉब्लम को जड़ से ठीक करने की क्षमता रखते हैं। और कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन में मेंटल सिम्टम्स होना बहुत ज़रूरी है। जब तक आप मेंटल सिम्टम्स के बारे में जानकारी नहीं लेंगे, सिर्फ और सिर्फ आपकी दवाइयाँ सुपरफिशियल पे काम करेंगी। तो जितनी भी साइकोलॉजिकल कंडीशंस है उसमें बैच फ्लावर रेमेडीज का जो यूज़ है बहुत अच्छा है। बहुत सारे पेशेंट जो बहुत लंबे समय से साइकेट्रिक मेडिसिन ले रहे थे, सीडेटिव्स ले रहे थे, ट्रैंक्विलाइजर्स ले रहे थे, नींद की दवाइयाँ ले रहे थे, उनको रिलैक्स करने के लिए, उनको काम करने के लिए, डर को दूर करने के लिए और सेल्फ कॉन्फिडेंस देने के लिए दवाइयाँ काफ़ी ज़्यादा प्रयोग में लाई जाती हैं। कुछ ऐसे आर्ग्यूमेंट्स भी होते हैं कि ये बैच फ्लावर रेमेडीज़ क्या कितनी ज़्यादा यूज़फुल हैं, क्या ये होम्योपैथिक हैं भी या नहीं है, या इनका तो कोई इफेक्ट नहीं होता, इस तरह की चीज़ें भी आती हैं। लेकिन मेरी क्लिनिकल प्रैक्टिस में बहुत जो तीन चार दवाइयाँ मैं ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करती हूँ, रेस्क्यू रेमेडी के अलावा जो क्लेमेटिस है यूज़ करती हूँ, वाइल्ड रोज़ यूज़ करती हूँ, ये सारी दवाएँ काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हैं। एग्रीमनी भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ करती हूँ। ये दवाइयाँ काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हैं, कोई इनका साइड इफेक्ट नहीं है और पेशेंट काफ़ी अच्छा फील करता है, साइकोलॉजिकली वो बहुत ज़्यादा अपने आप को अच्छा महसूस करता है और बहुत हद तक पुराने से पुरानी चलती हुई जो दवाइयाँ वो लेता आ रहा है उनसे भी छुटकारा मिलता है। बैच फ्लावर रेमेडी को यूज़ करना, इनको कैरी करना, इनको स्टोर करना सब कुछ बहुत ईजी है।
और सबसे बड़ी बात है, ये एडिक्टिव नहीं होती हैं। लंबे समय से अगर आप दवाइयाँ ले रहे हैं, नींद की दवाइयाँ ले रहे हैं, तो उनको आपको छोड़ के आप नेचुरल नींद नहीं पा सकते हैं। लेकिन बैच फ्लावर रेमेडीज़ के साथ ऐसा नहीं होता है। These medicine are naturally made, naturally source से बनाई जाती हैं, कोई एडिक्शन इनका नहीं होता है और कोई साइड इफेक्ट तो बिल्कुल नहीं होता है। तो ये दवाइयाँ सबके लिए सेफ़ हैं। अगर आप साइकोलॉजिकल कंडीशंस के लिए साइकोट्रिक मेडिसिन ले रहे हैं, कोई भी समस्या आपको है, नींद की समस्या है, इंसोम्निया है, डर है, वहम है, या एग्रेशन बहुत ज़्यादा है, गुस्सा बहुत जल्दी आता है, चिड़चिड़ापन बहुत ज़्यादा रहता है, तभी भी आप बैच फ्लावर रेमेडीज़ ले सकते हैं। अब हम जान लेते हैं बैच फ्लावर रेमेडीज़ को लेने का तरीका। तो इसको लेने के लिए एक चम्मच भर पानी में पाँच से दस बूंदें मिला करके दो से तीन बार आप दिन में ले सकते हैं। और साथ के साथ ये जो आप जो डाइट एंड लाइफस्टाइल है उसको भी फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। होम्योपैथिक मेडिसिन के साथ बैच फ्लावर रेमेडीज़ बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हैं, आप इन दवाइयों को ले सकते हैं। और सबसे ज़्यादा जो पॉपुलर बैच फ्लावर रेमेडी है वो रेस्क्यू रेमेडी है, वो सबकी एज में बहुत अच्छा काम करती है। तो बैच फ्लावर रेमेडीज़ के इफेक्टिवनेस पर डाउट नहीं करके आप इन दवाइयों को यूज़ करके देखें और आपको इसके रिजल्ट्स पता चलेंगे। तो ये थी सारी इन्फॉर्मेशन बैच फ्लावर रेमेडीज़ के बारे में। I hope कि ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। Wishing you very good health. Thanks for watching.